असी के दशक में राम तेरी गंगा मैली फिल्म में बोल्ट सीन्स दे कर तहल का मचाने वाली आक्ट्रिस मंदाकिनी आज गुमनामी की जिंदगी जी रही है जहां अपनी पहली ही फिल्म से बॉलिवड में तहलका मचाने वाली मंदाकिनी का फिल्मी सफर काफी छोटा रहा जिसकी वजह फेमस गैंग्स्टर दाउद इब्राहिम से उनके अफ़ेर और फिल्मों का कुछ खास कमाल नहीं कर पाना था वैसे तो मंदाकिनी ने कई सारी फिल्मों में काम किया लेकिन राम तेरी गंगा मैली में ने भाया गया गंगा का किरदार ही लोगों की जुबा पर रह गया लेकिन आज हम आपको इस अभिनेतरी के बारे में नहीं बलकि इनकी बेटी के बारे में बताने वाले हैं कि मंदाकिनी की बेटी कौन हैं क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं तो चलिए बिना वक्त गवाइश शुरू करते हैं हमारी इस वीडियो को और जानते हैं मंदाकिनी की बेटी के बारे में मंदाकिनी का जन्म 30 जुलाई 1963 को हुआ था इनका असली नाम यासमीन जोजिफ था पर इन्हें बॉलिवड इंडस्ट्री में मंदाकिनी के नाम से ही जाना जाता था अगर बात करें इनके अभिने करियर की तो इन्होंने फिल्म राम तेरी गंगा मेली में काम करके अपने फिल्मी करियर की शुरुवात की थी और पहली ही फिल्म से ये बॉक्स आफिस पर हिट साबित हो गई थी इस फिल्म में इनके काफी ज्यादा होट और बोल्ड सीन्स दिखाए गए थे जिसकी वजह से इन्हें बॉलिवुड इंडस्ट्री में पहचान मिली थी इस फिल्म के बाद मंदाकिनी कहीं और फिल्मों में नजराई जिनमें डांस डांस, लोहा, कमांडो और तेजाब जैसी फिल्में शामल हैं और ये सभी फिल्में इनके करियर की सफल फिल्में मानी जाती हैं पर एक दिन अचानक इन्होंने फिल्मी दुनिया को अलविदा कह दिया इन्होंने फिल्म जोरदार से अपने फिल्मी करियर को खत्म कर दिया पर ये दोबारा चल्चाओं में तब आई जब इनका नाम अंडर वर्ल डॉन दाउद इबराहिम के साथ जोड़ा जाने लगा ले है लेकिन अगर बात करें इस अभीनेत्री की बेटी के बारे में तो इनकी बेटी का नाम इनाया ठाकुर है जिनका जन्म लद्दाक में हुआ था और ये अपनी शुरुआती पढ़ाई लद्दाक के स्कूल से ही कर रही है आपको बता दें कि बाकी स्टार किट्स के तरहा इन्हें लाइम लाइट में रहना पसंद नहीं है, क्योंकि जब से इनकी माने फिल्मी दुनिया को अलविदा कहा है, तब से इनके परिवार का कोई भी स्थध्य लाइम लाइट में नहीं आया है। लेकिन अगर बात करें इनकी खूपसूरती के बारे में तो आपको बता दें कि मन्दाकिनी की बेटी बहुत ही ज्यादा क्यूट है जैसा कि आप हमारी इन तस्वीरों में भी साफ देख सकते हैं तो दोस्तों, आपको अपने दौर की मशूर अभिनेत्री मंदाकिनी की बेटी से रूबर होकर कैसा लगा? आप अपनी राए हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही बॉलिवड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही तमाम अपडेट्स जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना न भूलें।